हेलो फ्रेंड्स, आज हमने बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी डिश बनाई है। ये है Mix veg Multigrain Dalia. चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं इसकी। तो सबसे पहले हमने मीडियम फ्लेम पे कुकर रखा है और उसमें एक चम्मच होममेड Desi Ghee डाला है। अब हम उसमें करीब करीब एक चम्मच के करीब Jeera डाल रहे हैं। अब हमें घी के थोड़ा मेल्ट होने का वेट करना पड़ेगा। घी अभी पूरी तरीके से मेल्ट नहीं हुआ है। फ्रेंड्स, ये होममेड Desi Ghee है। आप इसमें इसकी जगह Rice Bran Oil या Olive Oil भी यूज़ कर सकते हैं, बट मुझे पर्सनली होममेड घी बहुत पसंद है तो मैं वही यूज़ करती हूँ। आप चाहें तो मैं इसके लिए सेपरेट वीडियो भी शेयर करती हूँ। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल सकते हैं अगर आपको होममेड घी की वीडियो चाहिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन पिंच ऑफ Hing, थोड़ा सा Hing. Hing काफ़ी अच्छा है, पेट के लिए काफ़ी सही रहता है। Hing ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे जब तक कि जीरे का कलर चेंज ना हो जाए प्रॉपरली हमारे घी में भुनकर। अब फ्रेंड्स, अब ये घी अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब हम इसमें हरी मिर्च डाल रहे हैं। हरी मिर्च को हमें अच्छे से 30 सेकंड के लिए भूनना है, जिससे कि इसकी जो तीखापन है वो कम हो जाए और वो अच्छे से फ्लेवर आ जाए उसका हमारे घी में। अच्छे से ये मिक्स हो जाएगी, इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। इसके बाद हम अपने कुकर में प्याज ऐड करेंगे। प्याज को सबसे पहले भूनने की ज़रूरत होती है, उसको थोड़ा सा हमें रेडिश ब्राउन होने तक भूनना होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें प्याज ऐड कर दी है। तो हम इसे, इस प्याज ऐड करने के बाद हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो Multigrain Dalia है, आप इसके, मैंने पतंजलि का Multigrain Dalia यूज़ करा है। आप इसके Ingredients पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, बहुत हाई प्रोटीन है, फैट कंटेंट इस डिश का बनके बहुत ही लो आता है और no sugar, zero cholesterol, very low carbs. देखिए हमारी प्याज यहाँ भुन रही है बहुत अच्छे से और ये देखिए हमारी प्याज यहाँ भुन गई है। हमें इसे इस कलर तक, डार्क ब्राउन कलर आने तक भूनना है। इसके बाद हमें इसमें बाकी वेजिटेबल्स ऐड कर दिए। मैंने इसमें चॉप करके चुकंदर डाला है, गाजर डाला है। मैंने इन्हें बहुत फाइन चॉप करा है जिससे कि ये अच्छे से उबल जाएं, बिल्कुल भी कच्चे ना रहें। इसमें मैंने ये थोड़ी सी बंद गोभी और थोड़ा सा शिमला मिर्च भी डाला है। इसमें आप फूल गोभी भी डाल सकते हैं चॉप करके, कोई भी वेजिटेबल्स डाल सकते हैं जैसा कि आपको मन करे। ये आप इसमें देख सकते हैं इतने सारे इसमें वेजिटेबल्स डले हैं, तो ये कितनी हेल्दी डिश है। ये सारे वेजिटेबल्स इसमें हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे जिससे कि ये प्रॉपरली आए। देखिए यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं कितना ज़्यादा कलरफुल दिख रहा है। इसमें इतने सारे वेजीज हैं, बहुत ही सुंदर दिख रहा है। अब इसमें हम आलू ऐड करेंगे। मैंने आलू पहले से काट के भिगो के रखे हुए थे, तो अब मैंने पानी निकाल दिया उसका और मैंने आलू ऐड कर दिया है। अब हम आलू ऐड करने के बाद फिर से इनको सारी वेजीज को प्रॉपरली मिक्स करेंगे और इसे 10 टू 15 सेकेंड्स के लिए चलाएंगे। और देखिए फ्रेंड्स, ये प्रॉपरली मिक्स हो गया है, आलू सारे वेजिटेबल्स के साथ अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको थोड़ा सा हम भाप में चलाएंगे, अराउंड आप इसको 10 टू 15 सेकेंड्स के लिए छोड़ सकते हैं। उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करना शुरू करेंगे। सबसे पहले हम सब्जियों को गलाने के लिए थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे। ये मैंने अराउंड हाफ स्पून के करीब नमक डाला है। और इसके बाद मैंने आधी चम्मच के करीब हल्दी भी डाली है इसमें, और आधी चम्मच के करीब मैंने ये लाल मिर्च पाउडर यूज़ करा है, वो डाला है। आप इसमें लाल मिर्च कम भी डाल सकते हैं अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं, या बढ़ा भी सकते हैं एज़ पर your test. और ये मैंने एक चम्मच भर के पिसा हुआ धनिया डाला है और मैंने क्वार्टर स्पून मैं इसमें डाल रही हूँ Garam Masala. अब हम इन मसालों को बहुत अच्छे से भूनेंगे वेजिटेबल्स के साथ, जिससे इनका फ्लेवर प्रॉपरली हमारे वेजीज़ में आए। इसको अच्छे से काफ़ी ये भुना है, भून रहे हैं हम। और जब ये इनकी स्मेल आने लगेगी, जब ये भुन जाएंगे, फिर हम इसमें ऐड कर देंगे Multigrain dalia. यहाँ मैंने दो कटोरी दलिया यूज़ करा है। फ्रेंड्स, दलिए को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे वेजिटेबल्स के साथ। ये प्रॉपरली थोड़ा सा हल्का सा भुन भी जाएगा वेजिटेबल्स के साथ। इसको हमें अराउंड वन टू टू मिनट्स के लिए प्रॉपरली मिक्स करते हुए भूनना है। और जब ये प्रॉपरली मिक्स हो जाएगा, इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, हमें थ्री पॉइंट फाइव टाइम्स, साढ़े तीन गुना पानी डालना है। मैंने दो कटोरी दलिया लिया है तो मैं सात कटोरी पानी डालूंगी। तो इसमें पानी नॉर्मल दलिए से ज़्यादा पानी डलता है क्योंकि इसमें बहुत डिफरेंट टाइप के ग्रेन्स एडेड हैं, तो इसलिए नॉर्मल दलिए जितना पानी डलेगा तो ये कच्चा रह जाएगा। इसमें हमें सीटी भी थोड़ी ज़्यादा लेनी होती है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारा पानी यहाँ पे ऐड कर दिया है। इस, इसको मैं प्रॉपरली मिक्स करूँगी। फ्रेंड्स, मुझे लगता है इसमें मुझे थोड़ा सा नमक और ऐड करना चाहिए, because अभी हमने थोड़ा सा ही नमक डाला था। तो आप इसमें अभी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लीजिए। मैं इसमें अराउंड डेढ़ चम्मच के करीब नमक डालने वाली हूँ अब। तो नमक डालने के बाद आप इसको मिक्स कर दीजिए और इसको कुकर की लिड हम बंद कर देंगे। कुकर की लिड बंद करने के बाद हमें इसमें लगभग चार से पाँच सीटी लेनी होंगी। तो आप इसको चार से पाँच सीटी लेंगे। प्रेशर खुलने के बाद देखिए ये रहा हमारा दलिया। अब इसको हम हरे धनिए से गार्निश करेंगे और दही के साथ सर्व करेंगे। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है। आप इसको प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे मैं आपको और ऐसी वीडियोस दिखा सकूँ। Thank you.